जैहिन साथियों स्वागत है आपका टार्गेट बालोजी में मैं आसी सर आपका स्वागत करता हूं आज हम लोग डिसकस करेंगे क्लास 10 और क्लास 12 की बालोजी का एक महत्वपूर्ट क्वेस्चन ठीक है जो हर साल बोड इक्जाम में आपको दो नमबर देखे जाता है ठीक ह साथ हूं तो टॉपिक के आज हो जाएगा आज का टॉपिक जो होगा साथ हूं वो होगा डिफ्रेंस बिट्मिन सेक्चुल रिप्रोडक्शन एंड यानि लेंगिक जनन और अलेंगिक जनन में अंतर यह महत्त्पूर्ट टॉपिक होने वाला है आई यह सुरू करते हैं इसमें दो जनकों की आवसकता होती है इसमें दो जनकों की आवसकता होती है ठीक है साथियों हम पूरा नहीं लिखेंगे आपको ठीक है आप समझ लिजेगा हम आपको बोल कर बता रहे हैं कि इसमें क्या होता है दो जनकों क्या सकता है दो जनक कौन कौन हो जाएंगे साथियो तो एक हो जाएगा नर और दूसरा क्या हो जाएगा साथी हो फीक है इसमें नर और मादा की क्या होती है आओ सकता होती है जबकि अगर हम बात करें ऐलेंगिक जनन में तो ऐलेंगिक केवल एक ही जनक की क्या होती हैं आर्व सकता होती है ठीक है आप समज Produkt आई ये नमबर दो की बात करते हैं तो दूसरे point के बात करेंगे तो दूसरा point साथ ही नXT क्या हो जाएगा हम कहेँगे कि इस प्रकार का जो जनक होता है लैंगिदमन वह जनक के जनन को सिकाओं में होता है ठीक असातियों जो जनक है उसके जनन को आंघो मांदा के तो मादा के कहां पर अंडासे में, मादा के कहां पर साथियों, अंडासे में, ठीक है, यह जनन होगा, ठीक है, अगर वही हम बात करें, अलेंगिक जनन की, तो अलेंगिक जनन में साथियों क्या होगा, इसके काईक कोसिकाओं में, ठीक है, जो काईक कोसिका होती है, उस काईक निर्मार होता है वर नि शेचन होता है। क्या होता है साथियों निश्येचन होता है युगमकों का निर्माड होता है और क्या होता है निश्येचन होता है जबकि अलेंगिक जनन में ऐसा कुछ नहीं होता है नहीं उसमें युगमक का निर्माड होता है और नहीं इसमें क्या होता है साथियों निश्येचन क्रिया होती ठीक है I hope इतनी बातें आपको समझ में आ रही है आईए अगले पॉइंट की तरप चलते हैं अगला पॉइंट क्या करहें साथी हूँ नमबर चार पॉइंट क्या कर रहा है नमबर चौथा पॉइंट कह रहा है कि आलेंगिक जनन जो होता है आलेंगिक जनन में अर्धसुत्र विभाजन और समसुत्री विभाजन दोनों टाइप्स के डिवीजन होते हैं यानि मियोसिस डिवीजन एंड मैटोस डिवीजन दोनों टाइप्स के डिवीजन होते हैं किसमें अलेंगिक जनल में वही अगर हम देखें अलेंगिक में तो इसमें क्या होता है साथियों इसमें क कि इस प्रकार के जनन में क्या होता है जो संतती बनती है यानि जो संतती जो संतान बनेगी वह संतान कैसी होती है अपने जनक से डिफ्रेंट होती है किसमें अलेंगिक जनन में अगर हम लैंगिक जनन में तो जो संतती बनती है वो कैसी होती है अपने जनक से डिफरेंट होती है अलग होती है यानि उसकी जो आनुवानसिक सनरसना होती है वो अलग होती है जबकि अगर हम देखे लैंगिक जनन में तो अलेंगिक जनन में जो संतती बनती है वो अपने पै तो आप देखेंगे जो संतती बनेगी वह कैसी होगी गुलाब जैसा ही होगा यानि जो आनुवांसिक संरस्ना इसके पैरेंट में थी वही आनुवांसिक संरस्ना किसमें है इसके संतती में है जबकि अगर हम देखेंगे लैंगिक जनन में देखेंगे तो लैंगिक जनन में क अग्ले पॉइंट की तरह चलिंगे च्छठा पॉइंट क्या करा नहीं जिवा में होता है जब के के लेंगी की बात करें तो अलेंगी जनन निम नो कोटी वह कुछ कसेर्वकियों में पाया जता है ठीक है साथियों तो ये कुछ पॉइंट्स थें लेंगी और अलेंगी जनन में यह एक बहतरें टौपिक और important topic है आप इसको देख लिजेगा exam के दृष्टी कोर से और NCRT best question था तो हम आसा करते हैं कि आपको यह lecture पसंद आया होगा अगर आपको विडियो अच्छा लगा हो तो आप चैनल को subscribe कर लिजे like कर लिजेगा और comment करना ना भूलेगा धन्यबास आतियों जैहिंद